इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार लोक सेवा आयोग से जुड़ी हुई सामने आ रही है, जिसमें आयोग के द्वारा कल एक बड़ा फैसला लिया गया, जबकि बीपीएससी सड़सठवीं में पेपर लीक मामला जैसे ही सामने आया, देर शाम आयोग की तरफ से बड़ा फैसला लेते हुए परीक्षा को रद्द कर दिया गया। हालाँकि परीक्षा दोबारा कब कंडक्ट कराई जाएगी इसको लेकर के अभी तक कोई खबर नहीं आ पाई है, लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जिसमें दो लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिनके ऊपर यह आरोप लगाया जा रहा है कि उनके माध्यम से ही पेपर लीक किया गया था। ये दोनों वैसे लोग हैं जो परीक्षा केंद्रों पर वीडियोग्राफी करने के लिए इन्हें उत्तरदायित्व सौंपा गया था इनके ऊपर। और बता दें कि इनके पास से मोबाइल फोन जब्त किए गए हैं और उस मोबाइल फोन को अब साइबर सेल के पास भेजा गया है ताकि अब पता लगाया जा सके कि क्या इसी मोबाइल फोन के जरिए प्रश्न पत्र जो है उसको वायरल किया गया है या नहीं। देखिए, हम आपको पूरी घटनाक्रम आपको बता देते हैं। बीपीएससी की सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा के 150 सवाल लिख कर दिए गए थे। यह प्रश्न पत्र सोशल मीडिया पर काफी तेजी के साथ वायरल हुआ, जिसके बाद परीक्षा को रद्द करना पड़ा। फिलहाल अलग-अलग सेंटर से दो वीडियोग्राफी करने वाले युवकों को गिरफ्तार किया गया है। दो मोबाइल फोन के साथ इनको गिरफ्तार किया गया है। आपको बताते चलें कि इसको लेकर बिहार थाना के अध्यक्ष ने बताया है कि परीक्षा के दौरान उप विकास आयुक्त ने सुगरा हाई स्कूल के भदवा गांव के रहने वाले हिमांशु कुमार और सदर आलम सेकेंडरी स्कूल से नई सराय मोहल्ला के रहने वाले सूरज कुमार को गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से मोबाइल फोन भी बरामद किया गया है। दोनों फोन को साइबर सेल से जांच कराया जा रहा है। दोनों युवक को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेजने की तैयारी की जा रही है। रविवार को बीपीएससी की सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा हुई, जिसका प्रश्न पत्र पहले ही लीक कर दिया गया था। इसको लेकर लगातार कार्रवाई जारी है और बीपीएससी के अधीन सड़सठवीं परीक्षा जब आयोजित की गई उससे पहले बवाल मचना लगभग तय था, क्योंकि पहले से ही दूर दराज सेंटर दिए जाने से अभ्यर्थी नाराज थे, परीक्षार्थी नाराज थे और उसके बाद जब सेंटर्स पर वो पहुंच भी गए किसी भी तरह तो उन्हें पेपर लीक मामला पता चलता है जैसे ही वो सेंटर से बाहर निकलते हैं। आपको बताते चले कि सड़सठवीं बीपीएससी पीटी परीक्षा का पेपर लीक होने के बाद आयोग की तरफ से एक सदस्यीय टीम गठित कर दी गई है, जिसका जिसको लेकर के अब रिपोर्ट भी आ चुका है। उसी के आधार पर पेपर को रद्द किया गया था और वो टीम अब लगातार सक्रिय भूमिका निभा रही है, साइबर सेल के साथ संपर्क में है। और ऐसे में तमाम जो खबरें सूत्रों के हवाले से निकलकर सामने आ रही है उसमें यह है कि जांच पड़ताल लगातार जारी है और इस जांच के दायरे में जो जो लोग आएंगे उनसे पूछताछ की जाएगी, जिन, जिन पर शक होगा उन्हें न्यायिक प्रक्रिया के अंतर्गत जेल भी भेजने की तैयारी की जाएगी, न्यायालय में प्रस्तुत करने की तैयारी की जाएगी। फिलहाल बीपीएससी के पास सबसे बड़ा सवाल इस बात को लेकर के है, दोबारा परीक्षा कब कराया जाए और दोबारा परीक्षा प्रणाली को लेकर के कितना सख्त बीपीएससी आयोग दिखता है, वो आगे की कार्रवाई से पता चल जाएगा। इस खबर में इतना ही रहने दीजिए, आगे फिर होगी मुलाकात, आपको करेंगे मुद्दे की बात। नमस्कार।